जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। लूसेंट ऑप्शनल वाली से जो चौथा टॉपिक इंडियन हिस्ट्री का है, मौर्य काल 322 ईस्वी पूर्व से एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व तक। तो मौर्य काल के आज 20 क्वेश्चन होंगे और लूसेंट बुक का जितना भी मौर्य काल उदय से लेकर मौर्य काल तक का है तो उसके बारे में डिटेल से एक्सप्लेन किया जाएगा। तो मौर्य काल से संबंधित लूसेंट ऑप्शन वाली में पहला क्वेश्चन है, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? तो चाणक्य का दूसरा नाम विष्णुगुप्त था। कौन था? विष्णुगुप्त। तो ये तो क्वेश्चन पहला हो गया। अब एक्सप्लेन देखते हैं भारत मगध राज्य का उत्कर्ष लूसेंट बुक से। मगध का सबसे प्राचीन वंश, मगध के सबसे प्राचीन वंश के संस्थापक बृहद्रथ था। कौन था? बृह बृहद्रथ। इसकी राजधानी गिरिव्रज यानी राजगृह थी। जरासंध बृहद्रथ का ही पुत्र था। जरासंध जो था ये बृहद्रथ का ही पुत्र था, जो मगध का राजा संस्थापक था। हरेक वंश के संस्थापक बिंबसार मगध की गद्दी पर 544 ईस्वी पूर्व यानी बौद्ध ग्रंथों के अनुसार ये बताया गया है कि ये 544 ईस्वी पूर्व हर्यक वंश का संस्थापक बिंबसार मगध की गद्दी पर बैठा। वह बौद्ध धर्म का अनुयायी था। वह प्रथम भारतीय राजा था जिसने प्रशासनिक व्यवस्था पर बल दिया। बिंबसार ने ब्रह्मदत्त को हराकर अंगराज को मगध में मिला लिया था। ब्रह्मदत्त को हराकर अंगराज को मगध में मिलाया था। बिंबसार ने राजगृह का निर्माण कर उसे अपनी राजधानी बनाया और मगध पर करीब बावन वर्षों तक शासन किया। बावन वर्षों तक। महात्मा बुद्ध की सेवा में बिंबसार ने राजवैद्य जीवक को भेजा था। अवंती के राजा प्रधोत जब पांडु रोग से ग्रसित थे, अवंती उज्जैनी जिसकी राजधानी थी, अवंती के राजा प्रधोत जब पांडु रोग से ग्रसित थे तो उस समय भी बिंबसार ने जीवक को अपनी सेवा शुश्रूषा के लिए भेजा था। सेवा शुश्रूषा के लिए भेजा था। बिंबसार ने वैवाहिक संबंध स्थापित कर अपने साम्राज्य का विस्तार किया। इसने कोसल नरेश प्रसेनचित की बहन महाकोसला से, कोसल नरेश प्रसेनजित की बहन महाकोसला से, वैशाली के चेटक की पुत्री चेलना से तथा मद्र देश जो आजकल पंजाब है, मद्र देश की राजकुमारी क्षेमा से शादी की।
बिंबिसार ने किससे किससे? कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन महाकोशला से, वैशाली के चेटक की पुत्री चेलना से तथा मद्र देश जो आजकल पंजाब है उसकी राजकुमारी क्षेमा से शादी की। बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजातशत्रु ने कर दी और वह चार सौ तिरानवे ईस्वी पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। कौन? अजातशत्रु। चार सौ तिरानवे ईस्वी पूर्व में मगध की गद्दी पर बैठा। अजातशत्रु का उपनाम कुणिक था। वह प्रारंभ में जैन धर्म का अनुयायी था अजातशत्रु, जो इसका नाम कुणिक था। अजातशत्रु ने बत्तीस वर्षों तक मगध पर शासन किया। अजातशत्रु के सुयोग मंत्री का नाम वर्षकार यानी वर्षकार था। इसी की सहायता से अजातशत्रु ने वैशाली पर विजय प्राप्त की। चार सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में अपने पिता की हत्या कर उदयन मगध की गद्दी पर बैठा। बिंबिसार की हत्या अजातशत्रु ने की, उसका पुत्र, और अजातशत्रु का जो पुत्र था उदयन, उसने भी अपने पिता अजातशत्रु की हत्या कर चार सौ इकसठ में गद्दी पर बैठा मगध की। उदयन ने पाटिल ग्राम की स्थापना की। यह जैन धर्म का अनुयायी था। हर्यक वंश का अंतिम राजा उदयन का पुत्र नागदशक था। हर्यक वंश का अंतिम जो पुत्र था उदयन का पुत्र, वो नागदशक था। नागदशक को उसके आमत शिशुनाग ने 442 ईस्वी पूर्व में अपदस्थ करके मगध पर शिशुनाग वंश की स्थापना की। 412 ईस्वी पूर्व में अपदस्थ करके, पद से हटा करके मगध पर शिशुनाग वंश की स्थापना की, नागदशक को हटाकर उसके मंत्री शिशुनाग ने। शिशुनाग ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से हटाकर वैशाली में स्थापित की। शिशुनाग का उत्तराधिकारी कालाशोक पुनः राजधानी को पाटलिपुत्र ले गया। कालाशोक। शिशुनाग वंश का अंतिम राजा नंदीवर्धन था। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद था। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद था। नंद वंश का अंतिम शासक धनानंद था। यह सिकंदर का समकालीन था। इसे चंद्रगुप्त मौर्य ने युद्ध में पराजित किया और मगध पर एक नए वंश मौर्य वंश की स्थापना की। अब जाके मौर्य वंश आया। नंद वंश का अंतिम पहले हर्यक वंश, फिर कौन सा वंश आया? फिर आया शिशुनाग वंश। नागदशक का जो मंत्री था उसने की शिशुनाग वंश, और फिर नंद वंश महापद्म ने, और नंद वंश का जो अंतिम शासक था घनानंद, उसको हराकर मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की। सिकंदर के बारे में कुछ दिया गया है, देख लीजिएगा। सिकंदर का जन्म तीन सौ छप्पन ईस्वी पूर्व में हुआ। पिता उसके फिलिप थे। फिलिप तीन सौ उनसठ ईस्वी पूर्व में मकदूनिया का शासक बना। इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईस्वी पूर्व में कर दी गई। तीन सौ उनसठ ईस्वी में मकदूनिया का शासक बना फिलिप और इसकी हत्या तीन सौ उनतीस ईस्वी पूर्व में कर दी गई। सिकंदर अरस्तु का शिष्य था। सिकंदर ने भारत विजय का अभियान 326 ईस्वी पूर्व में प्रारंभ किया। सिकंदर का सेनापति सेलुकस निकेटर था। सेलुकस निकेटर था। सिकंदर को पंजाब के शासक पोरस के साथ युद्ध करना पड़ा, जिसे हाईपे हाइडे स्पीच के युद्ध या झेलम वितस्ता का युद्ध के नाम से जाना जाता है। पोरस के साथ युद्ध करना पड़ा, जिसे हाइडे स्पीच का युद्ध, झेलम या वितस्ता का युद्ध जाना गया। सिकंदर की सेना ने व्यास नदी के पश्चिमी तट पर पहुंचकर उसे पार करने से इनकार कर दिया था। सिकंदर स्थल मार्ग द्वारा 325 ईस्वी पूर्व में भारत से लौट गया। सिकंदर की मृत्यु 323 ईस्वी पूर्व में बेबीलोन में 33 वर्ष की अवस्था में हो गई थी। सिकंदर का जल सेनापति था निर्याकस। स्थल सेनापति सेलुकस निकेटर और जल सेनापति निर्याकस। सिकंदर का प्रिय घोड़ा बऊ केफला था। बऊ केफला था। इसी के नाम पर इसने झेलम नदी के तट पर बऊ केफला नामक नगर बसाया था। तो ये तो संक्षिप्त परिचय सिकंदर का हुआ। अब पंद्रहवां टॉपिक है मौर्य साम्राज्य लूसेंट में, देखते हैं। ये तो मौर्य साम्राज्य के पहले भूमिका बनाई गई, अब जो है मौर्य साम्राज्य। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 ईस्वी पूर्व में हुआ था। जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोटस कहा है। सेंड्रोकोटस कहा है जस्टिन एक विद्वान हुए हैं, जिसकी पहचान विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य से की है। सेंडोकोटस कहा है जस्टिन ने, पहचान विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य से की है। विशाख दत्त ने जो अपनी किताब लिखी है मुद्रा राक्षस, तो विशाख दत्त की पुस्तक मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य के लिए व्रसल, व्रसल मतलब निम्न कुल में उत्पन्न, व्रसल षटकोण वाला सा, व्रसल शब्द का प्रयोग किया गया है मुद्रा राक्षस में, जो विशाख दत्त ने लिखी है चंद्रगुप्त मौर्य के लिए।
धनानंद को हराने में चाणक्य यानी कौटिल्य विष्णुगुप्त ने चंद्रगुप्त मौर्य की मदद की थी, जो बाद में चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री बना। इसके द्वारा लिखित पुस्तक अर्थशास्त्र, जिसका संबंध राजनीति से है। चंद्रगुप्त मगध की राजगद्दी पर 322 ईस्वी पूर्व में बैठा। चंद्रगुप्त जैन धर्म का अनुयायी था। इसने अपना अंतिम समय कर्नाटक के श्रवणबेलगोला नामक स्थान पर बिताया था। 305 ईस्वी पूर्व में इसने सेलूकस निकेटर को हराया था। 305 ईस्वी पूर्व में सेलूकस निकेटर को हराया था। सेलूकस निकेटर ने अपनी पुत्री कार्नेलिया की शादी, कार्नेलिया की शादी, अपनी पुत्री कार्नेलिया की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दी और युद्ध की संधि शर्तों के अनुसार चार प्रांत काबुल, कंधार, हेरात, मकरान चंद्रगुप्त को दिए। अपनी पुत्री की शादी की सेलूकस निकेटर ने कार्नेलिया की, और संधि के अनुसार इसने चार प्रांत दिए, काबुल, कंधार, हेरात, मकरान। चंद्रगुप्त मौर्य ने जैनी गुरु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी। मेगस्थनीज सेलूकस निकेटर का राजदूत था, जो चंद्रगुप्त के दरबार में रहता था। मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक इंडिका मेगस्थनीज के अनुसार सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता है। उन्हें एक सोने के पालकी में ले जाया जाता है। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी के अलंकृत हथियारों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। उन, उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। पाटलिपुत्र के बारे में, पाटलिपुत्र के बारे में लिखा है मेगस्थनीज ने, पाटलिपुत्र एक विशाल प्राचीर से घिरा है जिसमें 570 बुर्ज और चौसठ द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ का बना है जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ से उद्यानों और चिड़ियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। ये इंडिका में कहा है मेगस्थनीज ने। चंद्रगुप्त मौर्य और सेलूकस के बीच हुए युद्ध का वर्णन एम्पियानस ने किया है। एम्पियानस ने किया है। एम्पियानस। प्लूटार्क के अनुसार चंद्रगुप्त ने सेलूकस को 500 हाथी उपहार में दिए थे। प्लूटार्क ने, किसने? प्लूटार्क ने सेलूकस, प्लूटार्क ने चंद्रगुप्त मौर्य को प्लूटार्क के अनुसार चंद्रगुप्त ने सेलूकस को 500 हाथी उपहार में दिए। उसने चार प्रांत दिए थे, काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, तो इसने 500 हाथी उपहार में दे दिए। चंद्रगुप्त की मृत्यु दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व में श्रवण बेलगोला में उपवास के द्वारा हुई। अब अगला शासक है बिंदुसार। चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी बिंदुसार हुआ, जो दो सौ अट्ठानवे ईस्वी पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा। अमित्रघात के नाम से बिंदुसार जाना जाता है। अमित्रघात का अर्थ होता है शत्रु विनाशक। बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। वायु पुराण में बिंदुसार को भद्रसार या वारिसार कहा गया है। स्ट्रैबो के अनुसार सीरियन नरेश एंटीयोकस ने बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस नामक राजदूत भेजा। एंटीयोकस ने बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस नामक राजदूत भेजा था। स्ट्रैबो के अनुसार सीरियन नरेश, जो सीरिया के नरेश थे एंटीयोकस, उन्होंने बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस नामक राजदूत भेजा भेजा। इसे ही मेगस्थनीज का उत्तराधिकारी माना जाता है। मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी कौन? डाइमेकस। जैन ग्रंथों में बिंदुसार को सिंह सेन कहा गया है। सिंह सेन कहा गया है जैन ग्रंथों में बिंदुसार को। बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला सिंधु एवं झेलम नदी के बीच में बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला जो सिंधु एवं झेलम नदी के बीच में है, वहाँ दो विद्रोहों का वर्णन है। इस विद्रोह को दबाने के लिए बिंदुसार ने पहले सुसीम को और बाद में अशोक को भेजा। सुसीम को और बाद में अशोक को भेजा। एथीनियस के अनुसार बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटीयोकस प्रथम से मदिरा, सूखे अंजीर एवं एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी। मदिरा, सूखे अंजीर और एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी। बौद्ध विद्वान तारानाथ ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताया है। तारानाथ ने बिंदुसार को सोलह राज्यों का विजेता बताया है। अगला शासक अशोक। अगला शासक अशोक। बिंदुसार का उत्तराधिकारी अशोक महान हुआ, जो दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा। दो सौ उनहत्तर, सिक्सटी नाइन ईस्वी पूर्व में मगध की राजगद्दी पर बैठा। राजगद्दी पर बैठने बैठने के समय अशोक अवंती का राज्यपाल था। कहाँ का? अवंती, उज्जैनी, माहिष्मती नहीं, राजधानी उज्जैनी या माहिष्मती, तो वहीं का राज्यपाल था। मास्की ओम गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है। मास्की ओम गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिलता है। पुराणों में अशोक को अशोकवर्धन कहा गया है। अशोक ने अपने अभिषेक के आठवें वर्ष लगभग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया। आठवें वर्ष, अभिषेक के अपने आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया और कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया। तोसली पर अधिकार कर लिया। प्लिनी का कथन है कि मिस्र का राजा फिलाडेल्फस, मिस्र का राजा फिलाडेल्फस टालमी द्वितीय, फिलाडेल्फस यानी टालमी द्वितीय ने पाटलिपुत्र में डियानीसियस नाम का एक राजदूत भेजा था अशोक के दरबार में। प्लिनी एक विद्वान है, उन्होंने कहा कि मिस्र का जो राजा फिलाडेल्फस था, जिसे टालमी द्वितीय कहते हैं, उसने पाटलिपुत्र में डियानीसियस नाम का एक राजदूत भेजा था अशोक के दरबार में। नेक्स्ट पॉइंट, उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी थी। उपगुप्त, अशोक ने आजीविकों को रहने हेतु बराबर की पहाड़ियों में बराबर बा, बराबर बा, बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण करवाया, जिनका नाम कर्ज, चोपार, सुदामा, विश्व झोपड़ी था। आजीविकों का, आजीविकों को रहने के लिए अशोक ने चार पहाड़ियों का निर्माण कराया। बारह बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण कराया। कौन कौन? पहली गुफा कर्ज, फिर दूसरी चोपार, फिर सुदामा, फिर विश्व झोपड़ी। अशोक के पौत्र दशरथ ने आजीविकों को नागार्जुन गुफा प्रदान की। अशोक के पौत्र दशरथ ने आजीविकों को नागार्जुन गुफा प्रदान की थी। अशोक के सातवें स्तंभ लेख में आजीविकों का उल्लेख किया गया तथा महामात्रों को आजीविकों के हितों का ध्यान रखने के लिए कहा गया। महामात्रों को आजीविकों के हितों का ध्यान रखने के लिए कहा गया। नेक्स्ट कहा गया। आजीविक संप्रदाय की स्थापना मक्खलि गोसाल ने की थी। आजीवक संप्रदाय की स्थापना मक्खलि गोसाल ने की थी। अशोक की माता का नाम शुभ शुभद्रांगी था। अशोक की माता का नाम शुभद्रांगी था। शुभद्रांगी था। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा। बौद्ध परंपरा और उनके लिपियों के अनुसार अशोक ने चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया।
बौद्ध परंपरा और उनकी लिपियों के अनुसार अशोक ने चौरासी हज़ार स्तूपों स्तूपों का निर्माण करवाया। भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम अशोक ने ही किया था। अशोक के शिलालेखों में ब्राही, ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का प्रयोग है। ब्राह्मी, खरोष्ठी, ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का प्रयोग हुआ है। ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का अभिलेख अफ़गानिस्तान से, खरोष्ठी लिपि का अभिलेख उत्तर पश्चिम अफगा, पाकिस्तान से और शेष भारत से ब्राह्मी लिपि के अभिलेख मिले हैं। ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का अभिलेख अफ़गानिस्तान से, खरोष्ठी लिपि का अभिलेख उत्तर पश्चिम पाकिस्तान से और शेष भारत से ब्राह्मी लिपि के अभिलेख मिले हैं। खरोष्ठी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। खरोष्ठी लिपि जो है दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। अशोक के अभिलेखों को तीन भागों में बांटा जा सकता है, शिलालेख, स्तंभलेख तथा गुहालेख। अशोक के शिलालेख की खोज 1750 ईस्वी में पातेट्री पैथेंटर ने की थी। किसने की थी? पाद्रेटी पाद्रेटी फैंथेलर ने की थी। पाद्रेटी फैंथेलर ने की थी। इनकी संख्या चौदह बताई है अशोक के शिलालेखों की 1750 में पाद्रेटी पैथेन पैंथेलर ने की थी। अशोक के अभिलेख पढ़ने में सबसे पहली सफलता अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप को हुई। सबसे पहली सफलता अभिलेख पढ़ने में अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिसेस को हुई। अशोक के स्तंभ लेखों की संख्या सात है, जो केवल ब्राह्मी लिपि में लिखे हैं, ब्राही ब्राही लिपि में लिखे हैं, या छह अलग अलग स्थानों से प्राप्त हुए। पहला प्रयाग स्तंभ लेख, दूसरा दिल्ली टोपरा स्लेब स्तंभ लेख, दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख, रमपुरा रामपुरवा स्तंभ लेख, लौरिया अरेराज स्तंभ लेख और छठवां है लौरिया नंदनगढ़ लौरिया नंदनगढ़ स्तंभ लेख। तो छह ये स्तंभ लेखों की संख्या सात, सातवां है कौशाम्बी अभिलेख।
जो पहला स्तंभ लेख है प्रयाग स्तंभ लेख, या पहले कौशाम्बी में स्थित था। इस स्तंभ स्तंभ लेख को अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित कराया। या पहले कौशाम्बी में स्थित था प्रयाग स्तंभ लेख, इस स्तंभ लेख को अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित करवाया। दूसरा दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख, या स्तंभ लेख फिरोज शाह तुगलक के द्वारा टोपरा से दिल्ली लाया गया। यह भी अशोक का ही स्तंभ लेख है। दिल्ली से टोपरा लाया गया, टोपरा से दिल्ली लाया गया फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, तुगलक के द्वारा। दिल्ली से मेरठ, तो पहले मेरठ में स्थित या स्तंभ लेख फिरोज शाह द्वारा दिल्ली लाया गया। पहले मेरठ में स्थित या स्तंभ लेख फिरोज शाह तुगलक के द्वारा दिल्ली लाया गया। रामपुरवा या स्तंभ लेख चंपारण बिहार में स्थापित है। इसकी खोज अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में कार्लायल ने की थी। कार्लायल ने रामपुरवा जो स्तंभ लेख है चंपारण में स्थित है, इसकी खोज अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में कार्लायल ने की थी। लौरिया अरेराज, लौरिया अरेराज स्तंभ जो है ये चंपारण बिहार में है। छठवां लौरिया नंदनगढ़ चंपारण बिहार में इस स्तंभ पर मोर का चित्र बना है। किस पर? लौरिया नंदनगढ़। और सातवां स्तंभ लेख कौशाम्बी अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है। तो ये तो सात स्तंभ लेख थे ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए। अगला पॉइंट है, अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख रुमिदेई है। सबसे छोटा स्तंभ लेख रुमिदेई है। इसी में लुम्बिनी में धम्म यात्रा के दौरान अशोक द्वारा भू राजस्व की दर घटा देने की घोषणा की गई है। सबसे छोटा स्तंभ लेख रुमिदेई, लुम्बिनी में धम्म यात्रा के दौरान अशोक द्वारा भू राजस्व की दर घटा देने की घोषणा इसी में। और अशोक का सातवां अभिलेख सबसे लंबा है। सातवां अभिलेख सबसे लंबा है। प्रथम पृथक शिलालेख में यह घोषणा है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं। प्रथम पृथक शिलालेख में यह घोषणा है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं। अशोक का सार ए कुना यानी कंदहार, अशोक का सार ए कुना यानी कंदहार अभिलेख ग्रीक एवं आर्मेइक भाषाओं में प्राप्त है। सार ए कुना यानी कंदहार जो अभिलेख है वो ग्रीक एवं आर्मेइक भाषाओं में प्राप्त हुआ है। साम्राज्य में मुख्यमंत्री एवं पुरोहित की नियुक्ति के पूर्व इनके चरित्र को काफी जांचा परखा जाता था, जिसे उपधा परीक्षण कहा जाता था। साम्राज्य में मुख्यमंत्री और पुरोहित की नियुक्ति के पूर्व इनको जांचा परखा जाता था चरित्र, और इस चीज को, इस प्रक्रिया को उपधा परीक्षण कहा जाता था।
सम्राट की सहायता के लिए एक मंत्रिपरिषद होती थी, जिसमें सदस्यों की संख्या बारह बारह, सोलह, बीस हुआ करती थी। बारह, सोलह या बीस हुआ करती थी। अर्थशास्त्र में शीर्षस्थ अधिकारी के रूप में तीर्थ का उल्लेख मिलता है। सबसे शीर्ष अधिकारी तीर्थ का उल्लेख मिलता है, जिसे महामात्र भी कहा जाता था। तीर्थ को ही महामात्र भी कहा जाता था। इसकी संख्या अठारह थी। अर्थशास्त्र में चर जासूस को कहा जाता, चर जासूस को कहा गया है। अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या पाँच थी। प्रांतों को चक्र कहा जाता था। जासूस को चर अर्थशास्त्र में और प्रांतों को चक्र कहा जाता था। प्रांतों के प्रशासक कुमार या आर्यपुत्र या राष्ट्रीय कहलाते थे। प्रांतों के जो प्रशासक होते थे वो या तो कुमार या आर्यपुत्र या राष्ट्रीय कहलाते थे। प्रांतों का विभाजन विषय में किया गया था। प्रांत जो थे विषय, ये विषय जो है ये विषय में किया गया था और विषय का मालिक विस्पत के अधीन होते थे। विषय, प्रांतों का डिवाइडेशन विषय में विस्पत के अधीन ये होते थे। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी, जिसका मुखिया ग्रामिक कहलाता था। प्रशासकों में सबसे छोटा गोप था, जो दस ग्रामों का शासन संभालता था। प्रशासकों में सबसे छोटा गोप था, जो दस ग्रामों का शासन संभालता था। मेगस्थनीज के अनुसार नगर का प्रशासन तीस सदस्यों का एक मंडल करता था, जो छह समितियों में विभाजित था। प्रत्येक समिति में पाँच सदस्य होते थे। नगर का प्रशासन तीस सदस्यों का एक मंडल करता था, जो छह समितियों में विभाजित था। प्रत्येक समिति में पाँच सदस्य होते थे। बिक्री कर के रूप में मूल्य का दसवां भाग वसूला जाता था। इसे बचाने वाले को मृत्युदंड दिया जाता था। बिक्री कर के रूप में मूल्य का दसवां भाग वसूला जाता था। इसे बचाने वालों को मृत्युदंड दिया जाता था। मेगस्थनीज के अनुसार एग्रोनोमाई मार्ग निर्माण अधिकारी था। एग्रोनोमाई जो होता था वो पीडब्ल्यूडी से अधिकारी था, है ना, जैसे एग्रोनोमाई। जस्टिन के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में लगभग पचास हजार अश्वरोही सैनिक, नौ हजार हाथी व आठ हजार रथ थे।
मौर्य की सेना में जस्टिन के अनुसार। अब थोड़ा आ जाइएगा। अशोक के प्रमुख शिलालेख एवं उनमें वर्णित विषय। प्रमुख जो शिलालेख हैं, वैसे तो बहुत हैं, चौरासी लाख बताए गए स्तूप, शिलालेख वगैरह। तो प्रमुख जैसे पहला शिलालेख है तो पहले शिलालेख में पशु बलि की निंदा की गई है। पहले शिलालेख में पशु बलि की निंदा की गई है। दूसरे शिलालेख में अशोक ने मनुष्य एवं पशु दोनों की चिकित्सा व्यवस्था का उल्लेख किया है। मनुष्य और पशु की चिकित्सा व्यवस्था का उल्लेख दूसरे शिलालेख में। तीसरा शिलालेख, इसमें राजकीय अधिकारियों को यह आदेश दिया गया कि वे हर पाँचवें वर्ष के उपरांत दौरे पर जाएँ और इस शिलालेख में कुछ धार्मिक नियमों का भी उल्लेख किया गया है। तीसरे अभिलेख में राजकीय अधिकारियों को आदेश पाँचवें वर्ष के उपरांत दौरे पर जाएँ और धार्मिक नियमों का भी कुछ उल्लेख है। चौथा अभिलेख चौथा शिलालेख, ये चौथे शिलालेख में भेरी घोष की जगह धम्म घोष की घोषणा की गई है। भेरी घोष की जगह धम्म घोष की स्थापना की, घोषणा की गई है। पांचवा शिलालेख, इसमें धर्म महामात्रों की नियुक्ति के विषय में जानकारी मिलती है। धर्म महामात्रों की नियुक्ति के विषय में जानकारी मिलती है। अगला छठा शिलालेख, इसमें आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी गई है। छठवें शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा। पहले में पशुबल की निंदा, दूसरे में मनुष्य पशु दोनों की चिकित्सा की व्यवस्था, तीसरे में राजकीय अधिकारियों को आदेश पाँच साल में दौरे पर जाएँ राज्य के, धार्मिक नियमों का उल्लेख भी है। चौथा, भेरी घोष की जगह धम्म घोष। पांचवा, धर्म महामात्रों की नियुक्ति। छठवां, आत्मनियंत्रण। और सातवां एवं आठवां शिलालेख अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख करता है। आठवें में तीर्थ यात्रा अशोक की। नवा, इसमें सच्ची भेंट और सच्चे शिष्टाचार का उल्लेख। नवे में षष्ठी नौ दिन हो जाएँगे व्रत के तो सच्ची भेंट और सच्ची शिष्टाचार करो जो माता जी आएँगी सरस्वती माँ नवे दिन व्रत रहते रहते। दसवां, राजा तथा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में सोचें, दसवें शिलालेख में लिखा है, आदेश दिया गया है अशोक के द्वारा, राजा तथा उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में सोचें। ग्यारहवां शिलालेख, धम्म की व्यवस्था। ग्यारहवें शिलालेख में, ग्यारहवें शिलालेख में धम्म की व्यवस्था। बारहवें में स्त्री महामात्रों की नियुक्ति एवं सभी प्रकार के विचारों के सम्मान की बात की गई। बारहवें में स्त्री महामात्रों की नियुक्ति। तेरहवें में कलिंग युद्ध का वर्णन एवं अशोक के हृदय परिवर्तन की बात कही गई। इसी में पड़ोसी राजाओं का वर्णन है। तेरहवें में कलिंग विजय, हृदय परिवर्तन अशोक का और पड़ोसी राज्यों का वर्णन। चौदहवां शिलालेख, अशोक ने जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित किया चौदहवें शिलालेख में। तो ये तो चौदह शिलालेख थे। अब लिखा है अर्थशास्त्र में वर्णित तीर्थ, तीर्थ मतलब पद। अर्थशास्त्र में वर्णित तीर्थ जो है वो अठारह हैं। कौन कौन? मंत्री, पुरोहित, सेनापति, युवराज, दौवारिक, अंतर्वेदिक, समाहर्ता, सन्निधाता, प्रशास्ता, प्रदेष्ट्री, पौर्य, व्यवहारिक, नायक, कर्मांतिक, मंत्रिपरिषद, दंडपाल, दुर्गपाल, अंतपाल। ये अठारह तीर्थ बताए गए हैं। मंत्री, पुरोहित, सेनापति, युवराज, दौवारिक, अंतर्वेदिक, समाहर्ता, सन्निधाता, प्रशास्ता, प्रदेष्ट्री, पौर्य, व्यवहारिक, नायक, कर्मांतिक, मंत्रिपरिषद, दंडपाल, दुर्गपाल, अंतपाल। तो मंत्री जो है वो प्रधानमंत्री, पुरोहित धर्म एवं दान विभाग का प्रधान होता था पुरोहित, सेनापति सैन्य विभाग का प्रधान, युवराज राजा का पुत्र, दौवारिक राजकीय द्वार रक्षक दौवारिक, छठवां अंतर्वेदिक अंतापुर का अध्यक्ष अंतर्वेदिक कहलाता था। समाहर्ता आय का संग्रह संग्रहकर्ता आय समाहर्ता कहलाता था। सन्निधाता राजकीय कोष का अध्यक्ष, प्रशास्ता कारागार का अध्यक्ष, प्रदेष्ट्री कमिश्नर, पौर नगर का कोतवाल, व्यवहारिक प्रमुख न्यायाधीश, नायक नगर रक्षा का अध्यक्ष, कार्मांतिक उद्योगों एवं कारखानों का अध्यक्ष कार्मांतिक, मंत्रिपरिषद अध्यक्ष, दंडपाल सेना का साम, सामान एकत्र करने वाला दंडपाल, दुर्गपाल दुर्ग रक्षक, अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक अंतपाल। तो ये तो अर्थशास्त्र में वर्णित तीर्थ थे अठारह। प्रशासकों ने प्रशासकों में सबसे छोटा गोप था जो दस ग्रामों का मालिक होता था। ये तो हो गया। आगे लिखा है, जस्टिन ने नामक यूनानी लेखक के अनुसार चंद्रगुप्त ने अपनी छह लाख की फौज में सारे भारत को रौंद डाला। छह लाख की फौज से सारे भारत को रौंद डाला, ऐसा जस्टिन कहते हैं। और यह बात सही भी हो सकती है और नहीं भी, लेकिन यह सही है कि चंद्रगुप्त ने पश्चिमी उत्तर भारत को सेल्यूकस की गुलामी से मुक्त किया। पश्चिम उत्तर के जो राज्य थे, ये बात सही है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस की गुलामी से छुड़ाया, लेकिन जस्टिन कहते हैं छह लाख की फौज लेकर सारे भारत को रौंद दिया। युद्ध क्षेत्र में सेना का नेतृत्व करने वाला अधिकारी नायक कहलाता था। सैन्य विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी सेनापति होता था। पिलनी नामक यूनानी लेखक के अनुसार चंद्रगुप्त की सेना में छह लाख पैदल सिपाही, तीस हज़ार घुड़सवार और नौ हज़ार हाथी थे। प्लिनी के अनुसार, यूनानी जो लेखक हैं उनके अनुसार छह लाख पैदल सिपाही, तीस हज़ार घुड़सवार, नौ हज़ार हाथी। मेगस्थनीज के अनुसार मौर्य सेना का रखरखाव पाँच सदस्यीय छह समितियाँ करती थीं। पाँच सदस्यीय छह समितियाँ करती थी, छह समितियाँ और पाँच पाँच उनके सदस्य। मौर्य प्रशासन में गुप्तचर विभाग महामात्य सर्प नामक आमत्य के अधीन था। मौर्य प्रशासन में गुप्तचर विभाग जो था वो महामात्य सर्प नामक आमत्य के अधीन था। अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा गया है। गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा गया है तथा एक ही स्थान पर रहकर कार्य करने वाले गुप्तचर को संस्था कहा जाता है। एक ही स्थान पर रहकर कार्य करने वाले गुप्तचर को संस्था कहा जाता है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण करके कार्य करने वाले गुप्तचर को संचार कहा जाता था। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो भ्रमण करके कार्य गुप्तचर करता था वो संचार, जो एक ही स्थान पर रहे वो संस्था। अशोक के समय जनपदीय न्यायालय के न्यायाधीश को राजुक कहा जाता था। राजुक। सरकारी भूमि को सीता भूमि कहा जाता था। बिना वर्षा के अच्छी खेती होने वाली भूमि को अदेव मात्रक कहा जाता था। बिना वर्षा के अच्छी खेती अदेव मात्रक। मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को सात वर्गों में विभाजित किया है। भारतीय समाज को सात वर्गों में मेगस्थनीज में विभाजित किया है। दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर, सैनिक, निरीक्षक, सभासद। दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर, सैनिक, निरीक्षक, सभासद। दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर, सैनिक, निरीक्षक, सभासद। नेक्स्ट पॉइंट, स्वतंत्र वैश्यावृत्ति को अपनाने वाली महिला रूपा जीवा कहलाती थी। रूपा जीवा। नंद वंश के विनाश करने में चंद्रगुप्त मौर्य ने कश्मीर के राजा प्रवर्तक से सहायता प्राप्त की थी। मौर्य शासन एक सौ सैंतीस वर्षों तक रहा। भागवत पुराण के अनुसार मौर्य वंश में दस राजा हुए, जबकि वायु पुराण के अनुसार नौ राजा हुए। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। इसकी हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में कर दी और मगध पर शुंग वंश की नींव डाली। तो ये तो था मौर्य वंश। अब क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? मतलब मैकियावेली की जो रचना प्रिंस है उससे तुलना कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जाती है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है। तीसरा क्वेश्चन, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो अशोक था वह। चौथा, सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? तो चंडालिका ना थी, ना तो चारुलता थी, ना गौतमी थी, वह पत्नी थी कारुवा की। कौन थी? कारुवा की पत्नी ने प्रभावित किया था। पांचवा, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है? तो अर्धमागधी का प्रयोग किया है। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से अर्धमागधी प्राकृत का प्रयोग किया है। छठवां, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो तक्षशिला भेजा था। वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान पियादर्शी भी था? देवान पियादर्शी, तो इस देवान पियादर्शी अशोक का नाम था। प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो प्राचीनतम राजवंश मौर्य वंश है, न गुप्त है, न कुषाण है, न कण्व है, मौर्य वंश। चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? चंद्रगुप्त मौर्य प्रथम का, चंद्रगुप्त मौर्य का। कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था। चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की? चाणक्य ने मदद की। बारहवां क्वेश्चन, सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण है? तो बौद्ध कला व मूर्ति कला का निरूपण है सांची। तेरहवां क्वेश्चन, प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था, चंद्रगुप्त मौर्य थे वो। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? चंद्रगुप्त मौर्य ने की। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? पड़। न तोल थी, न काकड़ी थी, न दीनार थी। मौर्य साम्राज्य में चलती थी मुद्रा पड़ चलती थी। क्या चलती थी? पड़। सोलहवां क्वेश्चन, कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, बिंदुसार। तो चंद्रगुप्त ने तो मौर्य वंश की स्थापना ही की थी, अशोक तो बिंदुसार का पुत्री था। अजातशत्रु जो है ये हर्यक वंश का शासक है। किसका है? ये हर्यक वंश का शासक है।
ये मौर्य वंश का अजातशत्रु नहीं है, अजातशत्रु। सत्तरवां निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो अशोक का उत्तराधिकारी कुणाल था। कुणाल कौन था? कुणाल जो था वो अशोक का उत्तराधिकारी था। मुद्रा राक्षस का लेखक विशाख दत्त है, जिसमें बताया गया कि चंद्रगुप्त मौर्य निम्न कुल से था। उन्नीसवां क्वेश्चन, विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में विशाख दत्त के प्राचीन भारतीय नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु है। बीसवां और आज का अंतिम, मालवा गुजरात एवं महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते? मालवा गुजरात एवं महाराष्ट्र पहली बार चंद्रगुप्त मौर्य ने जीते। तो चौथे पॉइंट से मौर्यों का उदय।